कि आप जोईन हो जाई है फटाफट से मैं इतने फॉर्मेट भी बना लेता हूं कुछ डिस कनेक्शन हो गया था बीच में हमारे सामने कुश्चन भी है कुश्चन बाद में समझेंगे पहले हम फॉर्मेट बना लें कुश्चन हम बाद में समझेंगे फॉर्मेट क्या रहेगा हर कुश्चन का मैंने बताया था कि ऐसा कोई स्पेसिफिक रूल नहीं है फिर भी हम सिंप्ली मान के चलते हैं और आपको भी एक्जाम में ऐसे ही फॉलो करना है इसमें से कुश्चन आएगा या नहीं आएगा डेफिनिटली इसमें से कुश्चन देखो पहले की बात करें तो अगर मैं चार-पांच साल पुरानी बात करूँ तो इस यूनिट में से कभी एक्जामनर कुश्चन पूछा ही नहीं करता था तो बच्चे क्या करते थे इस यूनिटको छोड़ के चले जाते थे क्यों क्योंको क्यों करके क्या फायदा थे लेखिन अब कुछ टाइम से इस यूनिट से पूछा रहे हैं और प्राइरेटी बेस्स सपें पूछ रहे हो इसो साम करेंगि सारा अभी इक्जाम का तो ऐसे हमें लेना देना है नीं क्या पूछा जाएगा क्या नहीं पूछा जाएगा करना थो सारा कि कि चर्ण चलिए कुश्चन पढ़ ले ध्यान से देखिए कुश्चन में क्या कहता है कि कहता है प्रिपेर एन एस्टीमेटेड इन नेट वर्किंग कैपिटल देखे वर्ड क्या यूज किया नेट मैंने किसको नाम दिया था current assets minus में current liability आगे कहता है capital required x limited और जो capital है वो x limited को चाहिए the following data कहता है estimated cost per unit estimated जो cost per unit है कहता है हम material खरीदेंगे तो हमें एक unit खरीदने में 200 रुपए का खर्चाएगा कोई भी unit खरीदेंगे 200 रुपए का labor को एक unit हम बनवाते हैं तो उसको 75 रुपए देते हैं और overhead में हमारा 125 रुपए का खर्चा आता है total एक unit को बनाने में हमारा खर्चा कितना आजाता है 400 sir labor को 25 रुपए का मतलब कई बार piece rate पे भी wage दिया जाता है जैसे आपको ये product बनाना एक product बनाने के 10 रुपए दिये जाएंगे same एक unit बनाने के आपको दिये जाएंगे 75 रुपए और 125 रुपए आपका क्या है overhead the following additional information available क्या क्या है sir selling price है हमारा 500 रुपए per unit selling price 500 रुपए per unit इसका क्या मतलब है कि जो unit बनके तयार होगा उसे हम बेच देंगे 500 unit और 500 unit selling price होगा तो इससे हमारा help मिल सकता है किसको निकालने में क्योंकि debtor हमेशा selling price पे निकाल देते हैं मैंने last class में कहा था कि हम cost पे भी debtor निकालेंगे और इस पे भी देखना पड़ेगा हम देख लेंगे आउटपुट कहता है हमने कितने यूनिट बनाए बावन सो फिफ्टी टू हंडर यूनिट आउटपुट बनाए राव माटीरियल एवरेजली फोर वीक इसको समझते हैं कहने का मतलब है यहां पे सर जो राव माटीरियल है न वह आपको चार हफते का वीक का चार हफते का अपने पास हमेशा स्टॉक रखना पड़ेगा अब हफते की हम बात करें तो साल के अंदर कितने हफते होते हैं 52 जर्नली अगर कोश्चन में बोले कि साल में आप पचास हफते मानिये तो आपको पचास मानना पड़ेगा और ऐसे साल में कितने दिन होते हैं अगर कोश्चन में आपको कहता है 360 मानिये तो 360 मानना पड़ेगा अब जितने information ज्यादा जिस terms में होगा उसी terms में यहां convert करके करेंगे जैसे यहां पर देखोगे सारे चीज़े weeks में तो हम यहां पर किसमें लिखेंगे week में ही करेंगे तो एक हपते का हम क्या निकालेंगे working capital तो सर यहां पर और क्या given है हमें और देखे क्या देता है यह कहता है raw material तो हमें रखना पड़ेगा अपने पास पूर वीक work in progress assume 100% stage of completion जब 100% completion होने वाला है जिसमें material 100% complete हो चुका है और labor and overhead कितना लग गया और work in progress के अंदर हमारा दो हपते लगने जो भी unit होगा दो हपते लगने और आप यहां पर देखेंगे ने तो output जो दे रखा है ना इसने वो दे रखा है 52,000 पूरे साल का तो इसको भी हमें week में convert करना पड़ेगा कहता है finished goods जितने भी बनेगे हमारे पास hold करना पड़ेगा चार हपते के लिए credit allowed to debtor, debtor को हम जो देंगे वो देंगे आठ हपते cash at bank expected 25,000 रुपे हमारे पास cash bank रहेगा assume production is आपका जो भी production हुआ है उसके अंदर आपको मान के चलना है 52 week पहला question है एक question मैं पूरा करूँ हूँ आपने बस देखना है फिर एक और question करेंगे फिर आपको वहाँ पे समझ भी आना start हो जाएगा तो हम सबसे पहले क्या लिख लेते हैं sir सबसे पहले बात करते हैं हमारा आ जाएगा current asset इसको नाम एपार्ट और इसके बाद यहां ले लेते हम करेंट लाइबलिटी और इसको नाम दे लेते हैं भी पार्ट current assets में क्या क्या है sir current assets के अंदर आपका आएगा सबसे पहले material material के simple सी बात करें तो हमें दे रखा है 52,000 unit और यह कितने time का एक साल का अगर divide मैं इसे 52 कर दूँ एक हजार आ जाएगा हमारा यानि एक हजार unit का रहेगा requirement तो material बोलता है आप कितने time तक hold करोगे चार हफते एक हफते में कितने unit आपके पास चाहिए होता है हजार तो चार हफते की अगर मैं बात करूँ तो यानि हजार unit हफते का और into में यानि टोटल आपको चार हजार unit अपने पास hold करके रखना है यह holding time में सारह है तो सर चार हजार unit अगर आपके पास रखोगे और एक unit कितने का है 200 का तो आपका इसके अंदर पैसा फसे का जो आपके पास पैसा लगा हुआ रहेगा वह चार हजार into में दो कितने हो जाएंगे अ आठ लाक यह होगा है अगले पॉइंट की हम बात करते हैं तो अगला पॉइंट हमारा सर अगला पॉइंट हमारा आजाएगा वार्टिन प्रोग्रेस work in progress work in progress में क्या क्या लगना है तीन चीजे raw material लगना है RM लिख रहा हूं labor लगना है और overhead भी लगना है question ने कह दिया के labor 50% low overhead भी 50% low और जो raw material है 100% low और work in progress में हमें कितने time तक hold करके चलना है दो हफते तो sir दो हफते का हिसाब लगाएं तो 1000 unit एक हफते का खर्चा है और दो हफते का raw material का rate है हमारा कितने रुपे तो क्या खर्चा आ गया ये कितने खर्चा आ गये यहां पर तो ये खर्चा आ गया 4 लाग का सर labor की बात करेंगे तो labor भी 1000 unit पर ही लगेगा और दो हफते के लिए लेकिन labor का rate कतना है 75 लेकिन labor तो 100% नहीं लगेगा ना labor कितना use होगा इसमें ये तो 100% है तो 50% हमें इसका करना पड़ेगा इसका 50% करना पड़ेगा इसका 50% क्या आएगा बताईए बताईए इसका 50% क्या आएगा क्या आगया 75,000 पहले वाला पॉइंट आगया सर 4,000,000 और यह आगया सही से निकाला है न जो आप भोल रहे हूं मैं लिखते जा रहा हूं तीसरा ओवरहेड की बात चल रही है सर ओवरहेड कितना बोला गया सर ओवरहेड जो बोला गया था अगेन वो हजार ही यूनिट होगा और दो हफ़ते का काम रखना है और इसका रेट 125 रुपए 125 है 125 है 125 और इसका भी कितने परसेंट बताइए कितना आएगा एक लाख पच्चेस हजार इस टोटल को कर लेते हैं तो यह आगया दो लाख और चार यह कितने आगए अगला कॉंपोनेंट जो हमारा आने वाला है वो पता ही क्या आएगा हमारा फिनिस गुड्स फिनिस गुड्स में देखा जाए तो टाइम कितना अलावड है सर फिनिस गुड्स में चार हफते तो अब क्या करेंगे एक हजार मल्टिप्लाइब आए फूर यह तो हो गए सर युड्स चार हजार युड्स और फिनिस गुड्स जो बनेगा हमेशा वहाँ पे क्या क्या लगेगा तीनों कॉम्पोनेट्स और अगर मैं तीनों कॉम्पोनेट्स के दो तरीके से दिखा सकता हूँ या तो मैं यहाँ पे कॉम्पोनेट्स को लिख दू कि सर यहाँ पे लगने वाला है दो सो माटीरियल के प्लस 75 लेबर के प्लस 125 रुपए टोटल 400 तो मैं मल्टिप्लाइड डे डारेक्टली कर सकता हूँ तो फिनिस गूट्स में हमें अलग-अलग लेबर ओवर हेड को केटिग्राइज नहीं करना क्योंकि वो 100% है अगर हमारा WIP में भी 100% होता तो मैं अलग-अलग नहीं शो करता मैं क्या करूँगा वहां पर डारेक्ली शो कर सकते हैं तो क्या आएगा सर यहां पर 16,00,00 कोई दिक्कत इसके बाद आज आते हम डेटर पर ठीक है ना अगर हम डेटर की बात करें जर्नली और एक और क्या है हमारा कैश पहले मैं कैश लिख देता हूँ एक क्या हमारा कैश कैश कुश्चन में गीवन है और हमीशा गीवन रहेगा लगभग-लगभग कैश कितने रुपे गीवन है कैश 25,000 अब डेटर की बात करते हैं तो डेटर के लिए कितने रुपें बोले गए हैं तदेटर के लिए आठ हफ़ते का लाओ गए आठ हफ़ते में 100 रुपए के हिसाब से अब डेटर का जो रेड है मैं यहाँ पे फिलहाल इस कोश्चन में मैं आगे डेटेल में जाओंगा डेटर पे selling price कितने ही निट के है तो जब हम बेचेंगे तो 500 का बेचेंगे तो यहाँ पे मैं अभी फिलहाल के लिए 500 ले रहा हूँ बताईए क्या amount है 40 अब यह आ जाएगा हमारा total total आ जाएगा बताईए total क्या आ जाएगा सत्तर लाग सत्तर लाग 25 जार current liability में सबसे पहले क्या आता है यहाँ पे कहीं question में बोला है कि हमारा current liability के लिए हमने इतने time के लिए उधार लिया है जब इतने time के लिए उधार लेते हैं न तो वहाँ पे बहुते हैं lag lag time period अभी हम करेंगे question यहाँ पे कोई नहीं है क्या outstanding कोई बता रहा है यहाँ पे नहीं बता रहा क्या overhead outstanding है नहीं है तो यह क्या आजाएगा हमारा जीरो यहाँ पे अगर हम देखें total liability क्या रहा है जीरो सर वर्किंग capital क्या आएगा current assets minus में current liability यह था आपके exam में इंफेक्ट आया हुआ question है इस type का और question कितने number का आता है सर यह question 10 number का बनता आपके exam ठीक है तो यहाँ पे क्या पूछा गया था आपसे networking capital तो सर networking capital तो आपने बताया था cash asset cash current assets minus में लेकिन current liability है नहीं तो जीरो मान के यही क्या बन गया अगर आपसे gross working capital पूछा जाए तो यही बताऊगे अभी मैं debtor पे आऊंगा पहले यहां तक देखे किसी को कोई doubt है तो बताईए आप करेंट एसेट्स निकाल लिया है करेंट लाइब लिटी एरी अगरेंट जीरो लिखा नहीं है तो जीरो का मतलब नहीं है और वो सारा जितने वी उपर टोटल कि है वो करेंट एसेट्स ही तो है करेंगे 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 हजार यूनिट कैसे आया डेटर के अंदर ये रहा हजार यूनिट आपके हमें हफते का हिसाब लेना चाह तो उसके हिसाब से मैंने हजार यूनिट यहां पे ले लिया डेटर के उपर discussion कर लें क्या रहेगा डेटर पे चलिए मैं भी और भी आगे लेके चलता हूँ अब बात करते हैं डेटर मैं कुछ एक्जामपल ले रहा हूँ रौ मटिरियल 100 रुपय का लेबर 50 रुपय का ओवर हैड मान लेते हैं 30 रुपय का टोटल कोस्ट क्या आएगा सर टोटल कोस्ट आएगा 180 रुपय क्लस कर लिया हमने क्या प्रॉफिट प्रॉफिट मान लेते हैं कि मैंने यहाँ पर एड कर लिया 20 रुपय सेलिंग प्राइस क्या आगया हमारा 200 रुपय मैंने ओवर हैड में एक बात लिखी ब्रैकेट में कि डेप्रीशेशन इंक्लूड तो नॉर्मली जो डेटर होगा ना हमारा जो हम सीखते आएं तो मान लेते हैं मैं बेचने जा रहा हम हजार यूनिट हजार यूनिट मैं क्रडिट पर सोल्ड करूँगा अब सिंपल सी बात है एक तो डेटर यह निकलता है जो हम स्टार्टिंग से सीखते आएं सर हजार यूनिट आप बेचोगे दो सो रुपए का एक यूनिट बेचोगे तो मतलब आपका हो गया ये दो लाख रुपए अब दो नए डेटर सीखें हम दो क्या इंफेक्ट एक ही मान के चलेंगे हमारा चैप्टर का नाम क्या है है अगर वर्किंग कैपिटल में जतना पैसे की जरुपए उसकी बात करेंगे अगर रियोटी में देखा जार तो प्रॉफट हमारा पैसे की जरुप नियम्यस प्रॉफट तो एक्स्ट्रा हमाउंट इनकालं पैसे की रिक्वायर्मेंट जो देखी जाएगीव वह क्या करना है तब तो सेलिंग प्राइस पे लेंगे कुछ भी नहीं कहता तो आलवेस किस पे लेने आपको कॉस्ट पर जबकि मैंने पिछले वाले में सेलिंग प्राइस पर लिया है मैं अभी उसे चेंज करूँगा इसके बाद कोश्चन में कहता है कि सर इसके अंदर डेप्रीशे इसमें किसी को पेमिंट किया ही नहीं जाता तो हम डेटर के लिए अगर कॉस्ट निकाले तो सौ रुपे तो सर रोमेट्रियों में लगा पक्का पचास लेबर को दिया पक्का ओवर हैड में 30 दिया लेकिन 30 पॉकेट से नहीं गए कितने गए तो इसका मतलब जो खर्चा है क्या आएगा 170 और डेटर निकालने के लिए हमारा जो कॉस्टिंग किया जाएगा ना एक हजार यूनिट इन्टु में 175 यानि एक लाख सिर्फ वर्किंग कैपिटल चैप्टर की बात कर रहा हूँ मैं तो वर्किंग कैपिटल में जब कभी भी डेटर निकालना हो तो प्रॉफिट वाले पार्ट को एलिमिनेट करना है अगर in case डे रखा है तो डेप्रिशेशन वाले पार्ट को भी क्या कर देंगे हम हटादें उसके बाद निकलेगा यानि सर पिछले वाले question में दिखा जाए तो ये answer भी हमारा हो सकता है अगर question में बोला जाए कि आपको selling price के इसाप्चे निकालना है लेकिन question क्या कहता है यहां पर कहीं भी कहता है कि debtor के लिए कोई भी price लेना है credit allowed to debtor बस बोल दिया और selling price दे दिया हमें कितने का 500 अगर आपने ये question किया तब आपको पूरे marks मिल सकते हैं कब मिलेंगे आपको पूरे marks यहां note देना होगा और note देना होगा कि we are consider debtor at selling price हमने जो debtor consider किया है किस पर किया है selling price लेकिन जब examiner कोई पास जो answer की आता है न डेली इनिवरसिटी में वह answer की जनरली किस पर रहता है कि अगर उनके पास होगा तो वह cost पर लेके चलते हैं और selling price आप कर सकते हो तो इसका मतलब मुझे यहां पर debtor जो है इस debtor को कि कितना रखना चाहिए हमें बताओ question के हिसाप से debtor क्या रखना चाहिए बताओ हां जी कुछ भी नहीं बोला question में अब debtor में हम 500 रुपए के हिसाप से लेके चलें चार सो के हिसाप से लेके चलोगे तो क्या आजाएगा यह कि यह चेंज होगा कि सर यह आजाएगा 32 और कितने आठ लागी तो कम हुए आठ यहां कम कर दो यह बासट हो जाएगा ना कि तो 62 कि समझे बात आप यह भी हो जाएगा हमारा 62 ठीक है कि चली एक पॉइंट और डिस्कस कर लेते हैं आप बात करते हैं एफ जी की अगर एफ जी की यूनिट लेंगे तो एफ जी में सारे तीनों components 100% आ जाता है हाँ या ना तीनों components क्या रहता है 100 material भी 100 labor भी 100 और overhead भी 100 लेकिन जब FG को लेने जाएंगे तो material में 100 पे लगाएं बिल्कुल सही 50 labor में लगाएं बिल्कुल सही लेकिन overhead में 30 नहीं लगे यहाँ पे भी क्या लेंगे 175 यानि जब FG की calculation करोगे तब भी आपको ध्यान रखना है कि आपको वहाँ पे depreciation को exclude करके चलना है यह जो working capital निकाला जा रहा है वो निकाला जा रहा है cash basis पे working capital अगर question में कह दे के depreciation को मतलब के ignore कर दो तब आप ये काम नहीं करेंगे ठीक है ना पेसिक बाता रहा हूं अभी question आएंगे तो आप देखो यही सारी बाते बोली हुए जो की बहुत सिंपल रहेगा एक और question देख लेते हैं चलिए अभी हमने ये question कर लिया था एक ये question देख लेते हैं इसमें क्रेडिटर वाला भी आजाएगा लगभग लगभग चलिए next question को देखते हैं अगेन मैं format बना लेता हूं झासल झासल झाओते हैं एक जो सकतरा हैं आगेते हैं ड्याओड़ है क्यूशवर्द खाने कर तकी जा रहोता हैं क्यूशस आगे कर दूशखों हूं झासल थिए रहा है मैं झासल मैं घास्बroTalk Okay झासल लोगभग लेकर तका उसल प्याश़भवगग कि यह हमारा वर्किंग अपटल ठीक है कि कुश्चन पढ़ लेते हैं कि कुश्चन में कहता है करना यह को एक लाइक असी बेचे-गा नेक्स्ट यह में अ क्षिसक्प्रइद काउस्त अफूड का दे रखते हैं J真的 कास्त पाइब काउस्त लेक्ट में यख़ॹर कईष्ट आप कैपने रुपय किfeitołर माम हएं फैसे मं म Calvin तो आगे क्या बात कर रहेगा पंद्रा लेकिन इसमें इंक्लूड है डेप्रीशेशन तो हम ओवर हैड को पंद्रा के हिसाब से लेके चलें यह 10 के हर जगह 10 के हिसाब से लेके चलना पड़ेगा इन फिक डबलू आईपी में भी ठीक है आगे क्या कहता है टोटल कॉस्ट हमारा आगया चालिस का और प्रॉफिट मार्जन रखते हम दस और समान बेच दिया करतें पचास क्या डेटर हम पचास पे लेके चलेंगे नहीं कि आगे कहता है राव मट्रियल आपको रखना होगा दो महीने के लिए वर्किन प्रोग्रेस में लगेंगे आधा महीना वन वाइट टू का मतलब हाफ मन्त है फिनिस गुड्स के अंदर एक महीना रखना होगा क्रेडिट अलाउट बाइस सप्लायर यानि क् क्रेडिट अलाउट टू डेटर दो महीने का ठीक हमने बेचा है लैग इन पेमेंट आफ वेजस मैंने बताया था नहीं क्या लिखा होगा लैग इन पेमेंट इन वेजस मतलब आउटस्टेंडिंग कितने टाइम के लिए वन मन्त के लिए लैग पेमेंट ओवरहेड कितने के लिए हाफ मन्त के लिए कैता है 75 परसेंट गुड्स ओल्ड ऑन क्रेडिट बेशिस तो सर अगर आप 75 परसेंट क्रेडिट बेशिस पे बेच रहे हैं 25 परसेंट कैश बेशिस पर सिंपल सी बात है और कहता है मेरे पास एक्सपेक्टेड कैश जो है वह है बीस अजार फ्र जबार है क्या लिख लेते हैं सार यहां पर लिख लेते हैं हम पहले करेंट एसेट हैकरण इससेट में बात करें सबसे पहले क्या आएगा हमारा रौ अब एक बाड़ data मंत में और हमें भी मंत के इसाफ से चाहिए सारा डेटा मंत है और साल में मेरा जो है next year की बात कर रहा है तो yearly एक लाख ऐसी हजार unit का consumption बता रहा है और महिने में है तो एक महिने का consumption क्या आएगा पंदरा हजार यह एजी रहता है क्योंकि हम यहां calculate कर पाएं अब raw material के बारे में बोला गया तो भाई 15,000 unit की ज़रूरत है एक unit 20 रुपे का question कहता है raw material रखना कितने time के लिए दो महिने के लिए तो multiply by तो कितने हो गए हमारे यह खेला कोई दिक्कत सेकिंड क्या आ जाएंगे हम बताईए डबलू आईपी डबलू आईपी में क्या क्या आ जाएगा हमारा raw material लेबर अब मुद्दे की बात देखिए यहां पे कहीं भी question में यह नहीं कह रहा है कि labor 50% या overhead 50% पिछले question में कह रहा था यहां जम्शन रहेगा जी 50 होता है कभी labor अगर 100 लग गया ना overhead किस बात का डबलू आईपी यह तो fg हो गया फिर तो ठीक है तो सर यहां पे raw material तो 100% ही होगा यानि 15,000 unit हमारा consumption है और 20 रुपए का लेकिन question क्या कहता है डबलू आईपी में मैं आधा महिना चाहिए तो इसका मतलब मैं इसका कर दूँगा one by समझे बात लेवर की बात करें तो अगेन 15,000 unit लगेगा और लेवर का rate question में देखिये क्या दे रखा है इतने पांच रुपए पांच रुपए दे रखा है लेकिन यह भी आधा होगा लेकिन यह 50% पे लेके चलेंगे आधा का मतलब मैंने इसलिए किया month है half 50% हमारा assumption रहता है के WIP में जाएगा ठीक है न सर overhead की बात करते हैं तो 15,000 unit है और overhead भाला की यहां पे हमें 15 दे रखा है लेकिन depreciation क्या consider करेंगे हम नहीं करेंगे तो यहां कितना लेना चाहिए 10 और इसका one by two और इसका भी 50% लेगे कुछ बच्चों को हो सकता है यह समझ में ना आए कि मैं यहां अगेंड बता देता हूं इसका टूटल करके क्या आजाएगा दस डेड़ लाक है अब देखो पहले मैंने अंदर किया था बाहर कर दो कोई फरक नहीं पड़ता यह आजाएगा पिछहत्तर सेहतिस पचास करों कितना आ रहे हैं अड़े डेड़ लाक पिछहत्तर हाँ कि अंदर मैं डारेक्ली लिख देता हूं सर पंदरा हजार यूनित है और फिनिस गूट्स के लिए बताईए कौस्तिंग क्या लिए आ जाए फिनिस गूट्स के लिए कौस्तिंग सर आप लेंगे raw material को बिल्कुल सही 20 रूपै आप लेंगे labor को बिल्कुल सही 5 रूपै, आप लेंगे ओवरहेड को 10 रुपए लेंगे 15 के जगए तो यह आ जाएगा हमारा 35 लेना होगा तो यहां पर क्या लेना होगा हमें टाइम देख लीजिए फिनिस गुड्स में कितना टाइम वन मन्थ है तो मल्टिप्लाइ वन करिए और मल्टिप्लाइ वन नहीं करेंगे तब भी चलेगा तो यह कितना आगे बताईए इसके बाद आ जाते हैं किस पर डेटर के लिए 15,000 लगेंगे डेटर के लिए जो लगेंगे वो लगेंगे कितने 15,000 और सर कितने टाइम तक हम अपने डेटर को अलाउड करते हैं यह देखिए यहां लिखा हुआ है दो महीने और कितने रुपए का कॉस्टिंग है सर डेटर का भी 35 कॉस्टिंग आएगा और कितने महीने दो महीने ये तो 100% रहेगा तो ब्रैकेट में 50 करने की जुरत नहीं है बताईए क्या आ गया 10,50,000 10,00 डेटर के बाद नहीं आप देखिए डेटर में एक दिक्कत है सर 75% ही डेटर हमारे उधार रहते हैं बाकी तो cash मिल जाता है जो कि इस cash में included होगा, adjusted होगा तो हम यहाँ पर कितने लेंगे 75% इसका अब बताईए कितने आगे 10,50 का 75 साथ हाँ साथ लाग 10,500 यह जवाब आया मेरे पास बच्चे कह रहे हैं, सर यह अलगा आएगा एक बार calculate करिए कह रहे हैं, सैथिस 500 आएगा इसका 50% भी करना है, एक बार आप चेक करिए, मैं दुबारा verify कर लूँगा जो भी answer आएगा, उसका 50% भी करना है, मैं कर लूँगा verify डेटर के बाद क्या आएगा? सर कैस, कैस में तो कुछ करना ही नहीं है, जो दे रखा है, वही लिखना है, क्या है हमारा? अब इसको total कर देंगे बताईए total ये क्या आगया? अब liability लिख लेते हैं, या current liability में क्या क्या आजाएगा? raw material raw material, sir, raw material के लिए again 15,000 unit रहे हमारे पास, एक महीने का और 20 रुपए का है, कितने महीने के लिए supplier उधार दे रहा है? तो देखें, यहां कहता है, credit allowed to debtor था और creditor हमें एक महीने, तो multiply by one, तो यह आजाएगा तीन लाग सर, labor में भी कुछ है क्या? बिल्कुल पंदरा हजार, labor पांच का और कितने महीने के लिए lag in payment in wage कह रहा है, labor नहीं कहेगा, wage कह देगा आपको, तो into में one, तो कितने आगे? आगे देखते हैं, overhead, सर, overhead पंदरा हजार रुपए है, अब overhead में कितना लेना है, again लेना है हमें, 10 रुपए, और सर, यहां पे कितने महीने के लिए है, आधे महीने के लिए, तो क्या कर देंगे, one by two, तो कितने आगे यहां पे, यह भी आगे हमारा, टोटल निका लिए लेबर का, तो यह तो आराम से साड़े चार लाख आ गया, यह कितने आ गए, 21, 38, 750, अब निकाल लेंगे working capital, सर, working capital क्या है, CA माइनस में, CL, तो CA माइनस में CL निकाल लिए, A माइनस B कर दीजिया, क्या गया, 700, थोड़ा अच्छे से लिख देता है, 16, 75, बस, 10 नमबर और 15 नमबर का question है, सारी बाते समझ बें आ गया, तो chapter हमें आसान लगेगा, नहीं आए तो फिर मुस्किल लगेगा, इसके अंदर कोई भी extra नहीं आएगा, और क्या add होना है, बस language का खेल रहेगा इसमें, अभी और भी question देखेंगे, और सर, जो question कर रहे हैं, ठीक है, simple, यह आपने यही निकाला answer, कर लिया यह भी, एक question आपको देख करने के लिए, आपको करने के लिए दिया जाए, एक question, पहले एक बार आप पीछले अले question को देख लिए, डाउट नहीं होगा, तो एक question आपको देंगे अभी करने के लिए, इसमें किसी को कोई doubt है, तो पूछे, इसी के जैसा बिल्कुल same question देने वाला हो, है किसी का doubt इसमें, FG में raw material, labor, overhead, अलग से show नहीं करेंगे, क्या, नहीं, देखो, सिर्फ WIP में करते हैं, अलग से show, क्यूंकि उसके पीछे मैंने बताया कि कुछ part 50 और कुछ part 100 है, इसलिए, बाकी ना तो debtor में करना है, ना FG में करना है, कहीं भी नहीं करना, सच्चिन का जवाब आ गया था, 7,87,500, ठीक है, किसी का अभी तक कोई doubt है, hand raise नहीं हो रहा, क्या दिखते हैं अब करिए, शायद होगा, हो रहा है, येस बताइए, 75% कैसे आया, 75% में कहत हो रहा है, सब्सक्रेशन भी ध्यान से देखिए, आप तो आपके सामने कोईशन है, शायद आपको दिखनी रहा है, शायद आपको दिखनी रहा, मैं नीचे कर देता हूँ, इसको, इसको नीचे, और इसको भी नीचे, ये देख लेजी, आपके पास सारा data given है, और इसको मिटा देता है, आपके सामने कोईशन है, देखे, ऊपर ना कुछ information given है, कोईशन नमर 9 है, वो छोटी से networking capital question यहीं से start है, तो इसलिए मैं यहीं से आपको crop करके दे देता हूँ, उपर कुछ भी नहीं given था, सिर्फ company का नाम वगएरा given था, और question यहीं से, यहाँ पे, चलिए, बस इसमें एक point extra है, जो मैं पहले बता चुगा हूँ, यह भी एक्जाम में आया हुआ कुछ नहीं है, एक point सर, क्या extra है, इसके अंदर मैं समझा देता हूँ, कहता है, add 10% you computed figure allow as a contingency, यानि margin of safety, यह लाज में 10% जोड़ना, इसमें कोई इतना बड़ा कुछ है नहीं, आप पटा-फटा इस question करके दिखाईए मुझे अभी, देखते हैं किसका answer सबसे पहले आता है, करते हैं, करते हैं, जहीं कर minimize और भी उलेकर, झालना ओम कुछ रबना, तंस समझा आता है, पो िखते हैं किसका जूए right बड़ा कुछ है, कर बं़गर में ऐना इस पहलें किसका अवरे 。」 कि हैंड रीज का ऑप्शन नहीं आ रहा बही कुश्चन भी करिए बाकि अब करिए एक बार दुबारा से आप कि एक बार दुबारा करिए आप कि मेरे पास नहीं आए किसी का कौन से फॉर्मेट उपर से पूरा नहीं देख रहा उपर है ही नहीं कुछ इतना ही एस्टिमेटिड कॉस्ट पर यूनिट से स्टार्ट है कुश्चन कंपनी का नाम एक पिछले पेज पे था मैंने हटा दिया कंपनी कुशन झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कुछ बच्चे कहरें उपर नहीं दिख रहा है यह लो थोड़ा चोटा कर देता कर दे कर दो कर दो कर दो कि यह लेगे कुछ समिक नहीं कर दो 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 कि यह पर दोड़ा है कि अजय को अब भी आख वे में आख वे इस गेंड रेज साइध किसी का है के नहीं है पता नहीं करने का ओवरहेड हाँ कनवर्जन कोस्ट ओवरहेड है जिसका हैंड रेज है वो क्लोज कर दो क्योंकि डिस्टरबिंस आ रही होगी फिर मेरे पास तो शो होने रहा भी झाल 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 अिल्ग कर दो इसति हैं आप्सटें इसतित किलोंगर कर दोन्तों आपटें आप्सके हैं अप्सकते हैं युझे आपर कर दो भेडर को अजिए अभी किसी का हैंड रेज नहीं लूँगा मैं सबसे लास्ट में लूँगा मैं पहले आप कुश्चन करिए और आंसर लिखते जाहिए बस अक्से आपकी वोईस साइड ओन रहेगी उसे बंद करिए यहां से मैं यहीं से कर देता हूँ एक मेंट अब भी आ रही है बताईए एक मुनेट में पंद लूँटन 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 लास्ट अब है है अब है अब है में टाने की सबसे लांस्ट में लिए करें हैं बहुत डिस्टेवन्स होती है एक में है उनका है इसक्रेश क्यों नहीं हो रहा है कि अधार अधार रही केनेक्स कर देता है इसे नहीं के पर यह प्रस्चा टॉम्ट है